दोस्तों, अगर आप भी ऑप्शन ट्रेडिंग सीख रहे हो तो आपके लिए ऑप्शन ट्रेडिंग की प्रैक्टिस करना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। आप जितनी भी options की स्ट्रेटजी सीखते हो या आप जिस तरह से भी मार्केट को प्रिडिक्ट करते हो या आपको जैसे भी लगता है कि जिस ट्रेंड में, जिस डायरेक्शन में मार्केट मूव करेगा, उस डायरेक्शन में ट्रेड लेने से पहले उसकी प्रैक्टिस करना बहुत ज़रूरी है। इसके लिए आप पेपर ट्रेड कर सकते हो, जिसे हम वर्चुअल ट्रेडिंग भी कहते हैं। और दोस्तों, वर्चुअल ट्रेडिंग या paper trading करने के लिए बेहतरीन ऐप आज के इस वीडियो में मैं आपको सजेस्ट करने वाला हूं, जिसपे आप बिल्कुल फ्री में पेपर ट्रेड कर पाओगे। कहने का मतलब आप अपने ऑप्शन ट्रेडिंग की प्रैक्टिस कर पाओगे। जो भी स्ट्रेटजी आपने सीखा है या जो भी आप स्ट्रेटजी सीख रहे हो या आप जिस तरह से भी ऑप्शन ट्रेडिंग करना सीख रहे हो या फिर आप कैंडल स्टिक सीख रहे हो या फिर कैंडल स्टिक चार्ट पैटर्न सीख रहे हो या फिर रिवर्सल कैंडल सीख रहे हो या फिर कोई इंडिकेटर यूज करके समझ रहे हो कि मार्केट किस डायरेक्शन में जा सकता है, उसके अकॉर्डिंग आप ट्रेड लेते हो। तो दोस्तों, इसके लिए आप पेपर ट्रेड करो, जो कि हर बिगनर्स के प्रैक्टिस के लिए बेहतरीन है। दोस्तों, अगर आप ऑप्शन ट्रेडिंग की प्रैक्टिस करना चाहते हो, वर्चुअल ट्रेड करना चाहते हो, तो ये ऐप आपके लिए बहुत ही अच्छा साबित हो सकता है। जैसा कि आप देख सकते हो, मैं यहाँ पे ट्रेड कर रहा हूँ, मैंने कॉल सेल किया है और यहाँ पे मुझे छः सौ सड़सठ रुपये का प्रॉफिट हो रहा है। तो यहाँ पे मैंने बस आप सबके लिए ये ऐप इंस्टॉल किया और आप सबको प्रैक्टिस के तौर पे ये ऐप सजेस्ट कर रहा हूँ। यहाँ पे आपको एक लाख रुपए की वर्चुअल अमाउंट मिलती है और यहाँ पे आप प्रैक्टिस कर सकते हो ऑप्शन ट्रेडिंग की। तो अभी आप देख रहे हो मुझे आठ सौ तीस रुपये का प्रॉफिट चल रहा है। तो दोस्तों, इस ऐप का नाम है नायोटा वर्चुअल ऑप्शन ट्रेडिंग ऐप और यहाँ से आप ऑप्शन ट्रेडिंग अच्छे से प्रैक्टिस कर सकते हो। बस इसके लिए आपको सारे कॉन्सेप्ट ऑप्शन ट्रेडिंग के पढ़ लेने हैं और उसके बाद यहाँ पे आके काम करना है। तो फिलहाल आपको दो काम करना होगा, एक तरफ चार्ट लगा के रखना होगा, बाकी अगर आपने ऑप्शन ट्रेडिंग के सारे कॉन्सेप्ट सीख लिए हैं तो यहाँ पे फिर आपको एक ट्रेड डाल देना है। तो अभी आप देख रहे हो मुझे आठ सौ तीस रुपये का फ़िलहाल प्रॉफिट हो रहा है। मुझे लग रहा है कि मार्केट थोड़ा और डाउन जाने की कोशिश करेगा। जैसा कि आप देख रहे हो कि मार्केट लगातार नीचे आ रही है। तो जब भी मार्केट डाउनफॉल होती है तो आप या तो पुट बाय कर सकते हो, जिसमें आपको थोड़े बहुत मार्जिन रिक्वायर्ड होंगे। लेकिन मैंने यहाँ पे कॉल सेल किया है क्योंकि मान लो मार्केट अगर साइडवेज हो जाएगी तब भी मुझे प्रॉफिट चाहिए इसके लिए। तो ये कॉन्सेप्ट मैंने सीखा था और यहाँ पे मैंने उसे ही अप्लाई किया और अभी आपके सामने नौ सौ पाँच रुपये का प्रॉफिट हो रहा है। I hope कि ये प्रॉफिट ऐसे ही बढ़ता रहेगा। तो आप लोग भी यहाँ पे ट्रेड करो। मैं आपको बता दूं ये वर्चुअल मनी है, ये रियल मनी नहीं है। रियल मनी के साथ अगर आप ट्रेड करना चाहते हो तो रियल मनी के साथ ट्रेड आप कर सकते हो zerodha, धन ऐप, अपस्टॉक और एंजल ब्रोकिंग में। वैसे धन ऐप अभी काफ़ी अच्छा है, धन ऐप में अगर आप ट्रेड कर रहे हो तो वो ज़्यादा बेहतर रहेगा आपके लिए। यहाँ पे मान लो आपको कोई स्ट्राइक प्राइस पे बाई करना हो तो वो आपने यहाँ पे जाके चार्ट्स में देख लिया कि मार्केट किस लेवल पे है। चार्ट्स के लिए आप ट्रेडिंग व्यू पे आ सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पे ट्रेडिंग व्यू का चार्ट्स मैंने ओपन कर लिया। ये देख लो यहाँ पे मैंने स्ट्राइक प्राइस नोट डाउन कर ली थी, तो मुझे लगा कि चलो सत्रह हज़ार पाँच सौ का कॉल सेल करते हैं। तो किस तरह से किया मैंने, मैं आपको बता दूं। यहाँ पे प्लस का आइकन है सबसे ऊपर सर्च बार के जस्ट साइड में, यहाँ पे क्लिक किया मैंने। यहाँ पे एक्सपायरी का डेट आप सेलेक्ट कर सकते हैं, जैसे कि सोलह मार्च की एक्सपायरी है अभी रिसेंट में, तो मैंने ये सेलेक्ट कर लिया। अब यहाँ पे सीई मैंने सेलेक्ट कर लिया है क्योंकि मैं कॉल सेल करना चाहता हूँ। पुट बाय भी आप कर सकते हो यहाँ पे पीई सेलेक्ट करके। तो मैं यहाँ पे कॉल सेल कर रहा हूँ। जब मार्केट डाउन जाती है तो या तो आप कॉल सेल कर सकते हो या पुट बाय कर सकते हो, तब आपको प्रॉफिट होगा। फिर यहाँ पे स्ट्राइक प्राइस सेलेक्ट करना है, तो आपने देखा मैंने कहाँ से किया, यहाँ सी लिखा है उसके नीचे सेलेक्ट स्ट्राइक प्राइस है, इस पर क्लिक करना है। और मुझे जैसे सत्रह हज़ार पाँच सौ का चाहिए था तो मैंने सत्रह हज़ार पाँच सौ का सी ई यहाँ पे कर दिया है। अब ऐड टू वॉच लिस्ट भी आप कर सकते हो या स्वैप टू ऑर्डर नीचे लिखा है, इस पर जब आप क्लिक करोगे तो यहाँ पे आपको कहेगा कि ये आपको बाय करना है या सेल करना है, ठीक है। बाय करने के लिए मार्जिन कितना लग रहा है, सेल करने के लिए कितना लग रहा है, यहाँ पे लिखा हुआ है। आप यहाँ पे लॉट साइज बढ़ा सकते हो, एक लॉट दो लॉट कर सकते हो। तो मैं ये नहीं करना चाहता क्योंकि मैंने ऑलरेडी कर रखा था। तो इसे आप अच्छे से प्रैक्टिस करें दो से चार महीने तक, जब आपको लगे कि हाँ मैं अब ऑप्शन ट्रेडिंग में बहुत अच्छा हूँ, आई I mean mean, मुझे मार्केट का सब कुछ लगभग में समझ आ गया है, तब जाके आप ट्रेड करें। जल्दबाजी में अपना नुकसान ना कराएं, ठीक है, अपने रियल मनी के साथ ट्रेड ना करें। तो ये ऑप्शन ट्रेडिंग के प्रैक्टिस के लिए ये ऐप आपको कैसा लगा ज़रूर बताएं। मन में कोई भी डाउट हो, सवाल हो तो आप नीचे कमेंट कर सकते हो।